हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आल आज मैं आपने जो वीडियो लेकिया रहा हुआ है मात्र 19 रुपे का शेर कंपनी का नाम रेल विकास निगम लिमिटेड आज पहला दिन था मार्केट में इसका तो कैसा रहा है पहला दिन कैसा रहा इसका अब पहला दिन से मतलब अभी आपन लिस्टिंग पर अक्सर आप देखते होंगे कि लिस्टिंग पर अच्छे शेर में बहुत चपरदस्त गेन होता है लेकिन कुछ शेर जो ज्यादा सब्सक्राइब नहीं हो पाते तो लिस्टिंग के दिन मतलब इतना खाचा वहां पर गेन देखने को नहीं मिलता और वहीं पर फ्लाइट ही वह एंड होते हैं तो इसका रेल विकास निगम लिमिटेड का कैसा रहा उन सब चीजों को जानते हैं छोटे से वीडियो में और उससे पहले मैं आपको बता दूगा आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या फिर आप नहीं भीवर है तो प्ली चैनल को स और रेलवेस के अंडर कंपनी आती है गौश्मनिन कंपटी जरूर है और गौश्मनिन कंपची की एक बात होती जो पीस इसई कंपटी है वहाँ पे अक्सर वो बाउंड होते हैं कि उनको तीस परसंट के आस पास डिविडेंड जो है प्रॉफित में प्रॉफित का हिसस्ट dividend में बाटना ही पड़ता है इस तरीके से कुछ rules हैं तो वो बाटते हैं बड़ी-बड़ी companies तो यह जो rail विकास निगम limited यह एक काफी profitable company है इंडिया की और एक चीज को ध्यान रखिएं इंडिया के अंदर जो railway infrastructure है वो बहुत बड़ा infrastructure है railway का और वो भी अभी भी मतलब की यह मान के चलिए कि उतना developed नहीं है उतना क्या बहुत कम developed है यह देखिए उस field में बहुत ज्यादा काम बाकी है और यह RVNL rail विकास निगम limited यहां पर काम करता है जिती भी rail project development और इसके लिए financing का हो गया implementing rail project and raise extra budgetary resources for Indian railway project execution यह जितने भी rail project है जैसे के construction है cable state bridges है major bridges है workshop है metro projects है railway electrification है सारे उनमें यह काम करता है तो इसलिए यह शेर खास हो जाता है अब अगर आप इसके detail देखें और सारी चीज़े समझें तो आपको आप देखिए ministry of railway ने अभी 172 project RVNL को assign के थे February 2019 तक किये बात है 166 project जो है वो execute कर चुका है December 2018 तक और जो book size है वो देखिए 77,000 करोड का book size है मतलब भर भर के काम पढ़ा हुआ company के पास company अभी देखिए अगर इसका consolidation जो management fee है MOARC वो भी 10% for national project है 9.2% for metro projects है 8.50% other plan इस तरी के से यह उन पर charges करता है चलिए यह तो ठीक है सारी सी के अंडर आता है central government के काम करता है state government के काम करता है अगर profit की बात करें इस company अगर आप financial profit देखें तो पिछला यानि कि 31 यह 2015 में 3300 करोड का profit यह जो figure से यह 300 करोड ने 337 करोड का profit यह 10 लाग के हिसाब से है तो आप इसमें है यहां पर point लगा लिजी तो 337 करोड का profit फिर 439 करोड का profit 2016 में 2017 में 443 करोड का profit 2018 में record तो पान सो सतर करोड का profit और September 2018 तक देखें कितना था यह टोटल 31 मार्स यहां हो गया और इसके बाद पच्छिस सौ करोड का profit यह दो कौटर का है अभी दो कौटर बच्चे है तो आल्मोस्ट यहां पर भी यह 253 करोड का है तो यह आप मान के चलिए 500 500 करोड के आसपस पूरा N20 अगर अब लगा हो तो मतलब ultimate में कहूंगा यह शेर लेकिन इसका financial track record बहुत बढ़िया है अब यहां पर आप सोचेंगे इतना बढ़िया जब यह IPO था तो यह सब्सक्राइब क्यों नहीं हुआ अगर इसके सब्सक्रिप्शन देखोगे तो बहुत कम यह सब्सक्राइब हुआ यह IPO जो है 10 रखा गया था 17 से 19 तो आप इस चीज को जहां रखे है 17 से 19 का जो price band रखा गया था वो काफी मतलब कि इसको ऐसा माना जा रहा था कि इसकी pricing बहुत सही रखी गया ना महंगा है ना ही इतना सस्ता है तो बहुत सही pricing तो अब यह share आज की date में इसने listing करी है तो अब आपको दे allotment हो गए थी जो IPO आया था उस टाइमे जब apply करने के बारी थी तो 29 मार्च से April 3 तक यह उसके लिए open था और जो total कितना subscribe हुआ था 1.82 1.82 मतलब इतना गुना यह subscribe हुआ था यह तो सब ठीक है इतना गुना subscribe हुआ था तो performance कैसा रहा main बात आती है performance कैसा रहा अगर आप overall दे end flat मतलब कोई उच्छाल नहीं कोई गिरावट नहीं पस हलका सा मामुली सा उपर गया मामुली सा नीचे क्या यह आज देखने को बिला आप देखे रेल विगास निगम limited IPO अब यह stock खास इसलिए है और लोग इसमें entry के लिए डर को रहें वो देखे अब खास इसलिए है अभी भी मैं कहूंगा कि काफी पीछे हैं इंडिया के अंदर रेलवे तो उसका growth होगा जरूर होगा तो किनको order मिलेगा अगर government order देगी तो इनी companies को preference मिलनी चाहिए अगर इनके पास इतने अभी भी आप देखने कितना 72,000 क्रोड के आसपास का order book पड़ी हुई है तो इनक करता हूं अपने vote जरूर क्या होगा चाहिए किसी को भी क्या हो तो जो डर बना हुआ है अभी government change भी हो सकती है या वही government रहेगी तो यह जो डर है यह investors को थोड़ा सा पीछे हटा रहा है अपने इसमें investment करने से अगर आने वाले time में stable government नहीं आती तो यह डर है अगर stable government आती है तो वह तो positive चीजे हैं सा पुरी share market के लिए positive चीज़ है if the government will be stable then definitely share market will again jump लेकिन अगर यहां पर government stable नहीं होती है coalition government होती है तो वहाँ पर डर जरूर होता है डर होता है कभी भी सरकार गिर जाती है फिर share market में उसके लिए उपतार चड़ाओ देखने को मिलते हैं जरूर देखने को मिलते हैं और अब यह share का आज का अगर आप detail देखें RVNL तो देखिए सुबह जब market open हुई थी तो यह almost 18, 65 के आसपास गीरा हुआ नजर आ रहा था फिर थोड़ा उपर जाने की कोशिश करी इस ने देखिए 10 बजे के आसपास 19-20 तक गया फिर नीचे आया देखिए 18-80 तक फिर उपर गया देखिए बिल्कुल 19-50 तक गया फिर थोड़ा सा नीचे आया मतलब अच्छा खासा इसम वही रहा मतलब अल्मोस्ट 19 रुपे के आसपास ये बंद हुआ हलका सा positive 19.10 के आसपास ये बंद हुआ तो आप overall देखिए मैं कहूंगा कि ज्यादा इसमें ना high बना ना ज्यादा low बना और वही एक level जो इसने पकड़ रखा 19 रुपे के आसपास पर वही रहा अब आप सो रखा गया था ये बहुत वैल्यूवल था अब मैं कहूंगा अगर ये शेर आपको इस 19 रुपे से नीचे गिरता हुआ नजर आता है और वैसे तो ये 19 रुपे भी ठीक है आपको नहीं मिला और कुछ जैसे निफ्टी अभी भी उपर है मैं कहूंगा एक पने high level के उपर है 17 रुपे मतलब ये मायन के चलिए 19 रुपे से 10 परसेंट 20 परसेंट डाउन अगर ये मिलता है शेर आपको तो आपके लिए बहुत बढ़िया मौका होगा एक railway structure अगर railway जो segment है वह अगर develop होगा तो ये stock आपको माला माल कर सकता है नया stock जरूर है और no doubt reviews इसी वज़े से इसक की वेज़े से भी लेकिन मैं ये कहूंगा कि हाँ pricing ठीक है no doubt 19 रुपे लेकिन अपना starting price रखा था 17 रुपे उसके आसपास या उसके नीचे 2-3 रुपे का correction अगर देखने को मिलता है तो एक बहुत बढ़िया opportunity हो सकती है rail विकास निगम Limited तो यहाँ पर हमने बात करी इस वी कुछ लोगों ने listing gain के लिए किया होगा और इता ज्यादा सब्सक्राइब भी नहीं हुआ तो 1.82 का सब्सक्रिप्शन था और यह इस तरह की से open हुआ है और वहीं प अगर आप देखो polycab wire वह 52 गुना सब्सक्राइब होगा तो सोचो वह की तरह listing gain देखे जाएगा आपको तो उमीद करता हमाँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए लाइक कीजिए चैनल सब्सक्राइब नहीं का तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लें बेल आकन को प्रैस कर लें जिससे आपको दोटिफिकेशन आती रहेगे थ Thank you, thank you for watching the video.